नमस्कार, हेल्टेप्स चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियो, कुछ ऐसी जनकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना भेहद इंपोर्टन्ट और आपके लिए लाबदैक साबित होती है तो चलिए दोस्तों वाई ये आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास कहा जाता है अच्छा भोजन अच्छे स्वास के लिए ही खाया जाता है जाता लोग भार के भोजन को अवोईट करकर जादा से जादा घर का बना हुआ खाने के कोशिश करते हैं आपने देखा होगा कई लोग मा, शराब, धुम्रुपान, तथा तंबाकू और सुपारी जैसी चीज़ों का बिलकुल भी सेवन नहीं करते हैं और हमेशा घर का सादा भोजन ही खाते हैं लेकिन बावजुद इसके वह अपने शरीर से जुड़ी किसी ना किसी समस्या, कमजोरी या बिमारी से परिशान रहते हैं क्योंकि यही चीज़े निर्धारित करते हैं कि खाय होए भोजन का हमारी सिहत पर कितना असर और कैसा होगा हम सबी सुनते आ रहे हैं घर पे बनावा भोजन पोस्टिक होता है फल, सबजिया और दूध हमें कई थरह के पोशक तत्वर प्रदान करते हैं लेकिन फिर भी आज दो मेंसे एक व्यक्तिके शरीर में खून, विटामिन्स, आइरन और केल्शियम जैसे कई जरूरी निउट्रिंस की कमी होती है क्योंकि कई लोग खाना खाने के बाद कुछ ऐसा कारे करते हैं जिन से नातों के वर भोजन ठिक से पस्ता है और नहीं उसमें पोशक त्वत्त पूरी तरह पाते हैं और इतना ही नहीं कुछ गलतिया तो इतनी खतरनाक होती हैं कि जो शीदे शरीर में कई गंभीर अलर्जिस, कमजोरी और कभी न ठीक होने वाले बेमारियों को धीरे धीरे जन्म देती रहती हैं हमारी बोड़ी के लिए जितना जरूरी भोजन है उससे कई गुना जादा जरूरी से जुड़े नियम हैं और अगर आप इन असान नियमों को ध्यान में रखते हैं तो हेल्थ से जुड़ी कई तरह की समस्याएं बिमारी और दवाईयों से हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं मोटापा, एसीडिटी, यूरिक एसिड, थाइरोड, अर्थराइटिस, आखों के कमजोरी, बालों का छड़ना या पकना, अस्तमा, फेफ़रों के कमजोरी, साइनेस, माइगरेन के समस्या, रात को नीन ना आना, कब्ज, डाइबरेटीस, तथा दिल की बिमारियां और यहा में जल्द से जल्द बंद कर देना चाहिए, हम सभी चानते हैं, धुम्रपान या स्मोकिंग सिहत के लिए हानिकारक होती है, शुरुआत में जब कोई व्यक्ति खाना खाने के बाद सिग्रेट पिना शुरू करता है, तो दीरे दीरे यह स्मोकिंग का एक ट्रिगर बन जात हैं, क्योंकि खाने के तुरंद बाद सिग्रेट से होने वाला बुरा प्रभाव तरद सुना जादा बढ़ जाता है, जब हम सिग्रेट पीते हैं तो इसमें पाए जाने वाला निकोटिन भारी मात्रा में हमारे शरीर के खून में प्रवेश करता है, निकोटिन हमारे खून से ऑक्सीजन को कम करता है जिससे पाचन पक्रिया में गरबड़ी आ जाती है ऐसे में खाना खाने के तुरंद बाद स्मुकिंग करने से खाए हुए भुजन का असर शरीर पर पूरी तरह नहीं हो पाता है और शरीर में न्यूट्रिशन डेफिशेंसी हो जाती है सिगरेट के दुए में पाए जाने वाले क्यामिकल्स भुजन के पोशक तत्वो को खतम करने देते हैं और खाना खाने के तुरंद बाद सिगरेट पीने की आदत लंग कैंसर और आतों के कैंसर फिफरो के कैंसर को 50 प्रतिशन तक बढ़ा देती हैं दॉक्टर्स का मानना है कि भुजन के तुरंद बाद पी गई एक सिगरेट परीपून 10 सिगरेट एक साथ पीने के बराबर होती है इसलिए अगर आप भी स्मोकिंग करते हैं तो खाना खाने के कम से कम 30 मिनट बाद ही सिगरेट पिए अकसर पेट भरके खाना खालेने के बाद लेटने आराम करने का मन करता है और देखा जाये तो खाना खाने के बाद नीन भी बहुत अच्छी आती है लेकिन भोजन के सही तरीके के पचने से शरीर का सीधी मुद्रा में होना सबसे बहतर माना जाता है क्योंकि भोजन शरीर म उपर से नीचे की और ट्रेवल करता है। लेट जाने पर भोजन के पचने की गती धीमी हो जाती है। और भोजन उसे पचाने वाले एसे जाने की जगा कई बार उपर भी आने लगते हैं। ऐसे में छाती में जलन, एसी जीजी, ब्लूटीन, अपचन, खटी ड़कारे, पेट में अलसर और आतों में अनेग बिमारियों की संभावना काफी जादा बढ़ जाती है। किसी भी व्यक्ति को एक बार जब पाचन से जुड़े रोग हो जाते हैं, तो यह समस्या शरीर के सभी अंगों को प्रभावित करती हैं। और दीरे-दीरे नई-ई-ई बिमारिया शर होना चाहिए। अक्सर मसालेदार या चटपटे भुचन के बाद डेजर्ट या मीठी चीज़े खाने जादा नंदाता है। और कई लोग रोजाना रात को भुचन के बाद कुछ ना कुछ मीठा आवश्ये खाते हैं। हाला कि खाने के बाद गुड मिश्री, खान या फलो हमारे भुचर में हम अनाज, डाले और सब्चियों का सेवन करते हैं, जिसमें पहले से ही गुलुकोस, प्रैप्त मातरा में होता है। खाने के बाद चीनी से बनी हुई मीठी चीज़े शरीर में शुगर की मातरा को तेजी से बढ़ा देती हैं, जिससे मोटाबा, पेट और कमर के हिस्सों में चर्बी जमा होने, डाइबर्टेज और किट्नी से जुड़ी बिमारे होने के समभावना समय के साथ-साथ बढ़ती रहती हैं। चीनी को बनाने में बहुत सारे क्यामिकल्स का इस्तेमाल भी होता है, जिससे चीनी एसिडिक हो जाती है। खाने के बाद च ठीक तरह से पच्चता है, वैसे खाने के बाद सोग अदम चलने के बाद सही तो है, लेकिन खाने के तुरंद पाद चलना सेहत पर बुरा सर डालता है। खाना पचाने की प्रक्रिया के दोरान हमारे पाचन तंतर में तेज बलड फ्लो की जरुरत होती है, और जब हम खाने के कम से कम आदे खंटे बाद पैदल चलना शुरू करें। चायर कौफे में कैफीन और टैनिक एसिट की मातरा ज़्यादा पाई जाती है। खाने के बाद इसका सेवन करने से बुजर में मवजूद आईरन और प्रोटीन शरीर पूरी तरह अब्सॉर्प नहीं कर पाता चाय के तासीर गर्म होती है और चीनी के कारण ये एसिडिक भी हो जाती है। बुज़न के बाद चाय जैसी गर्म चीजे एसिड रिफलेक्स, हाइपर एसिडिटी और त्वचा के रोगों को चर्म देती है। इसलिए बुज़न के तुरंद बाद चाय कभी ना पिए। पारे पेट में बलड फ्लो तेज होता है और शरीर का तापन बढ़ता है इसी वज़े से खाना काते समय हमें गर्मी लगना भी शुरू हो जाती है खाना खाने के तुरंद बाद नाने से शरीर का टंपरेचर ठंडा हो जाता है और साथ ही पाचन तंत्र की बज़ाय शरीर की त्वचा और दूसरे एंगों में बलड फ्लो तेज हो जाता है ऐसा होने पर भोजन के पच्टने की प्रक्रिया धीमी हो जाती है और दिन का भोजन करते समय भी सुबह का नाश्ता पेट में ही अदपचा रहता है जिससे पेट खराब होने की संभावना काफी जादा जाती है आरवेदे के हिसाब से भोजन के तुरंद बार पानी पीलेने से शरीर में कई तरह की बिमारिया पैद होती है कई लोगों के भोजन करते ही बहुत चारा पानी पीने या बहुत ठंदा पानी पीने की आदत होती है जादा मात्रा में पानी पीना भोजन के पाचन को खराब करता है जिससे भोजन पेट में ही धीरी धीरे सरने लगता है और भोजन के पोशक तत्वा में पूरी तरह नहीं मेल पाते हैं खा जाता है भोजन पचाने वाली जटल अग्मी पानी पी लेने से बुझ जाती है अब पाचन के कारण आतों के खराबी पेट में अलसर, यूरिक एसिड, ऐसीड, ऐसीड, कब्स, शरीर में कमजोरी और ग्लुटेन जैसी समस्या होने लगती हैं इसलिए हमेशा भोजन के बाद हमें एक या दो खुटी पानी पीना चाहिए और पानी पीना ही हो तो भोजन के बीच में पीए, खाना खाने के बाद प्यास लगती हो तो इसके लिए निम्बू पानी या छात जैसी चीजों का सेवन करें कभी भोजन के बाद फ्रिच का बहुत ज़दा ठटना पानी ना पीए, क्योंकि पाचन पक्रिया को खराब करने के लिए या साधारन पानी से भी तस्कुना ज़्यादा हानिका रखोती है वैसे तो हर व्यक्ति को रात को सुने से पहले ब्रेश करना चाहिए, लेकिन खाना खाने के तुरंद बाद ब्रेश करना हमारे दातों के लिए आनिका रखो सकता है खास कर ऐसेदिक चीजों के सेवन के बाद नीमू संत्रे और इसी सब भी खटी चीजों जिन में citric acid की मातरा दिक होती है और उनके सेवन के बाद कुछ समय हमारे दातों की एनिमल्स कमजोर हो जाते हैं और इस समय तुरंद ब्रश कर लेने से दातों को भारी नुकसान हो सकता है इसलिए हमेशा खाना खाने के कम से कम 30 मिनट बाद ही ब्रश करना चाहिए फूर्ट्स और सलाध हमारी सहत के लिए बोजन से भी ज़यादा फाईदे मंद होते हैं इसलिए हमेशा डॉक्टर्स और डाइटीशिंस रोजाना सलाध और फुलो का सेवन करने की सलाध देते हैं और इन्हें हमारे आतों तक पोंचने में 30-40 मिनिट का समय लग जाता है लेकिन भोजन के बाद फलो का सेवन करने से फलो और भोजन दोनों की ही पाच्चन प्रक्रिया गर बढ़ा जाती है और शरीर में कैस बनने लगती है इसलिए फलो का पूरा लाब उठाने के लिए इन्हें भोजन से अलग किसी अन्य समय पर ही खाए ऐसी कई खाने वाले चीज़े हैं जो दिखने में तो सिहत मन लगती है पर हमारी हेल्थ पर बुरा प्रभाव डालती है और साथ ही कई बार दो अलग लग प्रवर्ति की चीज़ों को एक साथ पिलाकर खाने से होने वाले कैमिकल रियाक्शन से भी कई बिमारियां पैदा होती है खानपान से जुड़े इन दोनों विश्यों पर हमारे चैनल पर बहुत सारी वीडियो से होने जरूर देखें और हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें आज की वीडियो में बस इतना ही लोटिंग एक नई वीडियो के साथ मेरे चनल को लेक सेस्क्राइब शेयर करना ना भूले और मेरे इस वीडियो को लाइक आप अवश्र करें